Hello guys, welcome to Biology Explain. आज बात करेंगे Atal medical and research university Himachal Pradesh की, जो कि आपकी मंडी में है। इस यूनिवर्सिटी से काफ़ी सारे मेडिकल कॉलेज आपके एफिलेटेड हैं, जिनमें bsc nursing होता है। जैसे आपका इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज है और श्री लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज जो आपका मंडी में है। ये मेडिकल कॉलेज आपकी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है जो आपकी bsc nursing कराते हैं, ठीक है। और काफ़ी सारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेज भी हैं जो कि इससे, इस यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है। ये यूनिवर्सिटी हर साल bsc nursing के application form release करती है हिमाचल के स्टूडेंटों के लिए। इसकी फीस स्ट्रक्चर क्या होगा, इसके application form हम कैसे फिल कर सकते हैं, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इस सब के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो अगर हम देखें पिछली साल, पिछली साल अगर हम देखें तो bsc nursing की एप्लीकेशन फॉर जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए कितनी थी आपकी, दो हजार रुपये, दो हजार दो सौ रुपये फीस थी जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। अगर S C, S T, E W S या बी पी एल वालों के स्टूडेंट के लिए बात करें तो उनके लिए कितनी फीस है, बारह सौ रुपये फीस है आपकी S C, S T, E W S और बी पी एल वालों के लिए और पी डब्ल्यू डी स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम फील करने में अगर प्रॉब्लम आती है तो आप इस वेबसाइट पे जा सकते हैं। इस वेबसाइट से जाके आप application form फिल कर सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरी है रिगार्डिंग इससे रिगार्डिंग application form से रिगार्डिंग, तो आप इस व्हाट्सएप नंबर से जाके यूनिवर्सिटी से डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मेल भी कर सकते हो इस, इस वाली साइट पर जाके, ठीक है। पिछले साल आपका एंट्रेंस एग्जाम पच्चीस छह दो हजार तेईस को आपका एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराया गया था, दस से बारह था, ठीक है। इस साल ये डेट चेंज होने वाली है और एक महीने पहले आपका एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, किसका, bsc nursing का, ठीक है। और आपका application form क्या होगा, आपका ऑनलाइन मोड पर फिल करा जाएगा application form और काउंसलिंग, ठीक है। काउंसलिंग और application form आपके ऑनलाइन मोड से फिल करे जाएँगे। आपकी bsc nursing आपकी चार साल की है, जिसमें एक साल आपकी इंटर्नशिप इंक्लूडेड है, ठीक है। अब देखते हैं पिछले साल का क्या रहा था आपके application form की डेट। पिछले साल आपकी application form bsc nursing की क्या, पहली बात यह है कि आप bsc nursing only girls ही फिल कर सकती हैं इसको, bsc nursing के application form को। और पिछले साल application form का क्या रहा था, आपके छह छह दो हजार तेईस से सोलह छह दो हजार तेईस तक आपको application form का टाइमिंग दिया गया था यूनिवर्सिटी के थ्रू कि आप इस डेट से इस डेट के बीच में आप application form फिल कर सकते हैं। लेकिन इस साल यही application form एक महीने पहले होने वाली है और आपको मई में इसके application form दिख जाएँगे फिल करने के लिए, ठीक है। अगर देखे जाए एडमिट कार्ड कब रिलीज हुआ था, बीस छह दो हजार तेईस को आपका एडमिट कार्ड रिलीज हुआ था पिछले साल आपका दो हजार तेईस में आपका एडमिट कार्ड कितने हुआ था, बीस छह दो हजार तेईस को रिलीज हुआ था। आप इसी के हिसाब से अरेंज कर सकते हो क्योंकि सेशन एक महीने आगे बढ़ने वाला है आपका, मतलब पीछे आने वाला है। मई में आपके application form release होंगे, उस हिसाब से आप देख सकते हैं। डेट ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहेगी आपकी, पच्चीस छह दो हजार तेईस आपके पिछले साल एग्जामिनेशन की डेट रही थी और आपकी आंसर की।
उसी के अगले दिन आपकी आंसर की रिलीज हो गई थी, ठीक है। अगर किसी को ऑब्जेक्शन है तो उससे अगले दिन आपको ऑब्जेक्शन का टाइम दे दिया था पाँच बजे तक के लिए, ठीक है। और उसके बाद आपको अगले महीने में क्या करा था उन्होंने, आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया था। डिक्लेयर करने के बाद आपको क्या करा था, तीन दिन बाद आपको क्या कर दिया था कि आपको काउंसलिंग की डेट प्रोवाइड कर दी गई थी, ठीक है। फर्स्ट राउंड काउंसलिंग आपके बारह जून से स्टार्ट हो गई थी, ठीक है। और आपके लिए क्या होता है, डेट ऑफ एडमिशन आपका फर्स्ट राउंड में जो भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था उसमें फर्स्ट में एडमिशन कब हुआ था, फर्स्ट राउंड का चौदह से पंद्रह जुलाई को आपका एडमिशन हो गया था। ये तो हो रही है आपकी बात जब पहले, ठीक है। अब बात करते हैं किसके बारे में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के क्या है, Atal medical and research university का क्राइटेरिया क्या है bsc nursing में एडमिशन लेने का, ठीक है। तो आप देखते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया कि इसमें फीमेल कैंडिडेट ही फिल कर सकती हैं। और अगर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की बात करें जाए bsc nursing की, जो आपके हिमाचल के अंदर है, आपके दो ही गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है जो कि आपकी bsc nursing कराते हैं। एक तो हो गया आपका गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ नर्सिंग, आपका इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज जो आपके शिमला में है, वो bsc nursing कराता है आपका, जिसमें आपकी साठ सीटें हैं, ठीक है। और दूसरा हो गया आपका गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज, कौन सा हो गया, श्री लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज जो है आपका नीर चौक में मंडी में, वो भी उसकी सीट कितनी है, साठ सीटें हैं, ठीक है। यही दो मेडिकल कॉलेज हैं जो आपके bsc nursing कराते हैं। प्राइवेट काफी सारे हैं, आपको देख सकते हैं, अभिलाषी हो गया, रोमा हो गया, अवस्थी हो गया, चामुंडा हो गया, क्रिश्चियन नर्सिंग कॉलेज हो गया, इससे सारे काफी सारे मेडिकल कॉलेज हैं जो कि आपके bsc nursing कराते हैं। लेकिन गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज आपके पास दो ही हैं जो bsc nursing कराते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे अगर ध्यान दें, अगर जो भी फीमेल कैंडिडेट है, जो भी फीमेल कैंडिडेट है जो बोनीफाइड है हिमाचल, हिमाचल से, या किसी ऑटो गवर्नमेंट या उसके फादर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, वो भी इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। और bsc nursing आपका चार साल का है। इस एप्लीकेशन को फॉर्म को वही फिल कर सकते हैं जो कि बोनीफाइड है हिमाचल के, जिनके पास डोमिसाइल है हिमाचल प्रदेश का, ठीक है, ठीक है। और ये ये आपकी यूनिवर्सिटी कौन सी कंडक्ट कराती है, Atal medical research university Himachal Pradesh, Neer Chowk, district Mandi, ये आपकी इस एंट्रेंस एग्जाम को कंडक्ट कराती है। अगर बात करें मैनेजमेंट कोटे की बात करें, जो कि आप हिमाचल के स्टूडेंट नहीं है, वो अगर फिल करना चाहते हैं, ठीक है, for the filling up to the fifty percent management quota seat in private BSc nursing college in Himachal Pradesh there are no requirement for Himachal bonafide. जो 50 परसेंट सीट है जो आप, जो बोनीफाइड नहीं है हिमाचल के, वो भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। अब मेनली आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए आपको हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी का आपको पास डोमिसाइल होना चाहिए, बोनीफाइड होने चाहिए आप हिमाचल के, ठीक है। अगर एज क्राइटेरिया की बात करें, एज क्राइटेरिया की बात करें तो एज कैंडिडेट की कितनी होनी चाहिए, सत्रह से पैंतीस साल के बीच में आप होने चाहिए। आपका बॉन्ड इकतीस दिसंबर 2023 तक आप सत्रह से सत्रह साल के हो जाने चाहिए, ठीक है। आप जब भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं या आप होने चाहिए एक एक वन नाइनटी एट्टी नाइन से लेकर एक एक दो हज़ार सात के बीच में अप्लाई करने चाहिए, तभी आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। अगर आप S C S T student हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा यूनिवर्सिटी के थ्रू थ्रू, ठीक है। और आपके लिए अगर आप candidate must have born between एक आठ वन नाइनटी नाइन नाइनटी एट्टी फोर से वन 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 एक हज़ार दो हज़ार सात। अगर हम बात करें एज क्राइटेरिया के बारे में तो एज क्राइटेरिया क्या होना चाहिए स्टूडेंट का जो कि एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकता है हिमाचल पर। ए, अब बात करते हैं कि एज क्राइटेरिया क्या होना चाहिए जब भी आप bsc nursing का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। स्टूडेंट की आपकी एज सत्रह से पैंतीस साल होनी चाहिए जब भी आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। इकतीस दिसंबर 2023 से आपको लगाया जाएगा। और candidate must have born between एक एक वन नाइनटी एट्टी नाइन से लेकर एक एक दो हज़ार सात के बीच में आप बॉर्न होने चाहिए जब भी आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। अगर आप S C S T candidate हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। और आपकी एज आप बॉर्न होने चाहिए एक एक वन नाइनटी एट्टी फोर से लेकर और एक एक दो हज़ार सात के बीच में आप बॉर्न होने चाहिए जब भी आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है। अब अब बात करते हैं कि आपके पास प्लस टू में कितने मार्क्स होने चाहिए, कि ट्वेल्थ में आपके कितने मार्क्स होने चाहिए जिससे आप bsc nursing का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर आप किसी भी बोर्ड से हो, अगर आप हिमाचल प्रदेश बोर्ड से हो या सीबीएसई से हो या आईसीएसई बोर्ड से हो, लेकिन आप बोनीफाइड हो हिमाचल के, तो आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर आपके मार्क्स फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश में हर एक सब्जेक्ट में इंडिविजुअली 45% मार्क्स हैं, ठीक है, और साथ आपके पीसीबी में।
पीसीबी में अगर आपके 45 मार्क्स एग्रीगेट हैं 45 परसेंट मार्क्स एग्रीगेट हैं तो आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो। ये है जनरल कैंडिडेट के लिए कि आपके 45 परसेंट मार्क्स होने चाहिए, कंपलसरी है, जब भी जनरल कैंडिडेट आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का एग्रीगेट 45 परसेंट होना चाहिए और इंडिविजुअल सब्जेक्ट में आपके 45 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अब बात करते हैं जो बिलोंग करते हैं एस सी एस टी और ओबीसी कैंडिडेट हैं, उनके लिए कितने परसेंट मार्क्स होने चाहिए। उनके लिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में आपके 40 परसेंट मार्क्स होने चाहिए जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। और आपके पास जो आप, अगर आप जनरल हैं या ओबीसी है, आपके पास English as a core subject होना चाहिए जब ही आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कि bsc nursing में कौन-कौन से रिजर्वेशन हैं जिसका बेनिफिट स्टूडेंट्स ले सकते हैं। एक तो आपका फ्रीडम फाइटर का रिजर्वेशन है, ठीक है, डिफेंस पर्सनल और एक्स सर्विसमैन का रिजर्वेशन है, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का रिजर्वेशन है, ठीक है। और देखते हैं कि आपके किस किस कहाँ कहाँ पर आपके एग्जाम सेंटर पड़ेंगे bsc nursing का, ठीक है। तो अगर हम चेक करते हैं कहाँ कहाँ पर आपके एग्जाम सेंटर है, उनको चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो आपका एग्जाम सेंटर है कहाँ कहाँ पर है, आपका बिलासपुर में एग्जाम सेंटर पड़ेगा, और कहाँ पर पड़ेगा आपका धर्मशाला में, कांगड़ा में, हमीरपुर में, मंडी में, शिमला में, रामपुर में, सोलन में, कुल्लू में, चंबा में, नालागढ़ में। ये ये आपके एग्जाम सेंटर हैं जो कि आपके bsc nursing के अटल मेडिकल रिसर्च यूनिवर्सिटी के एग्जाम सेंटर पड़ेंगे। इससे रिगार्डिंग आपको bsc nursing से रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी हो, सर एग्जाम की प्रिपरेशन कैसे करनी है, कि क्या-क्या सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, इससे रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी हो तो मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे या टेलीग्राम ग्रुप में आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है। Thank you, have a nice day.